लगता है यूपी फिलिस डॉक्टर भी बन गई है पैशारे मौलाना को चलने में दिक्कत थी तो यूपी फिलिस ने कंधों का सहारा देकर चलाने की कोशिस कर रही है लगता है बेचारे को इस गर्मी में लू लग गई थी धूप के वज़ा से परेशान हो गया था यूपी पुलिस वो तो ठहरी दयालू बर्फ से सेकाई करके बेचारे को आपा सोड़ने जा रही यह लोग सायद भूल गए थे इनको लगा था कि इनके बाप की सरकार आ गई है यह अपने पुराने वाले काम पे दोबारा लौड जाएंगे इस मौलाना का नाम है अताउर रह्मान इसने किया क्या था इसने गुल क्या किलाए था यूपी पुलिस बताएगी इसका नाम है सल्वान यह राह चलती लड़की के हिप्स पर मार कर भाग रहा था यूपी पुलिस ने इसका हिप्स तोड मराओड दिया इसी लिस्ट में एक नाम और है डीके मिसरा इसका वीडियो अभी सामने नहीं आया है यह मतलब एक्सन वाला बाकी इस ट्रेशन में ले जाते हुए जेल ले जाते हुए वीडियो आया है इस दानों के उपर आरोप है कि इसने एक नाबालिक लड़की को वह से इसकूल का प्रेस्पल बताया जाता है तो यह नाबालिक लड़की का रिश्ट क्यों हुगा है उम्हेद करता हूँ कि जल्द से जल्द इसकी भी सेकाई होने के बाद वाली वीडियो आएगी दो महीने से आचार संगिता क्या लगा था लोग को लगने लगा था कि बुल्दोजर पापा तो सांत पढ़ गए है यह वीडियो है अकबर नगर लखनो उत्र पर्दिस का यहां अबायत कॉलेनियों पर बुल्दोजर दुबारा से अपना काम करने लगा है हमारे देश का पर्धान मंत्रिय गाली दिए अजे हूँ अपना जगा पर पर्धान मंत्रिय पढ़ा भी बहुत गलत कर रहा दुश्मन सिर्फ बॉडर के उसपार नहीं होता है घर के अंदर भी होता है इनको दो-तिन महीने से जो नियूज ऐसा कुछ नहीं आया था कि इनका सुनके फटके फलावर हो जाए भूल ही गए थे इनको अभी भी लग रहा है कि पपा की सरकार आएगी लेकिन तुने जो हरकत की है जो बत्तमीजी की है सरकार को छोड़ो सरकार आये ना आये लेकिन त जैसे वूट पहाड के नीचे आता है न तो पता चलता हो का मीध है बाबा की पुलिस यूपी परसासन जल से जल कुछ अच्छी ख़बर दिखाएगी बताएगी सुनाएगी तो आप लोग की चैनल के साथ बने रहिए चोड़े रहिए इसका नाम है इरफान सोलंकी कानपरवाला अकलिस भाईया का बहुत करीबी दोस्त हुआ करता था बिधाय हुआ करता था था इसलिए क्योंकि इसका हिसाब किताब हो चुका हो चुका है कोड़ वाले अंकल ने साथ साल की सजा मुकररर कर दी है ये वीडियो में बोला था कि हम बिधायक हैं हमको ऐसे चपल जूते महार महार के पुलिस ले जाती है अब वो टेंसन पुलिस वालों के लिए भी खतम क्योंकि बिधाय की खतम कांग्रेस आगई दोस्तों बढ़ायो कांग्रेस आगई चाचा बढ़ायो अठचा कांग्रेस आगई हमको तो पिसवास ने ने हो रहा है रहैं चाचा बिस्वास तो मुझे भी निये हैं लेकिन कांग्रेस किसरी बार आ गई श्तरक्त कि उसे चचा के साथ इतना खतरनाक मजाग ठेक नहीं यादमा लग सकता है इनको क्योंकि अभी काम इनको बहुत करना है बहुत बड़े-बड़े काम करना है हुरों की पराप्ति के लिए 8500 वाला लाब भी तुर लेना है ऐसा मजाग मतकुर ब्लीच इस वीडियो को देखकर एक बात तो समझ में आ गई कि कुटों को विकास से कोई लेना देना नहीं होता है उनको एक टुकड़ा रोटी का किसी ने सामने से दिखाया वो विकास को अरौते हुए आगे निकल जाते है वैसे इसका भारत के उत्तर परदेश के आयुद्धा के र अरो भुनावा दार वेकर दोरी बिंडी मिलने के आपको के उजन्द में गोष्ट ही मिलेगा अलू बेंगन नहीं मिलेगा हम कहना इस बात को तो मालो भई क्योंकि जन्नत में मुर्गी फारम का जो ठेका है वो इसके पास है तो धर्ती पर सेर्फ लोग को बताने के लिए है कि मुर्गी बकरी यही सब नौन बेजी खाने को मिलेगा जन्नत में पाके तो इसको निकलना है अभी जन्नत के लिए इसको लेट हो रहा जल्दी जल्दी आप लोग समझ लो देखे जो हमारे इसलाम में है तीन तलाग हर चीज हमारे इसलाम में बहुत कायदेश है और औ अगर हम अपने इसलाम के हिसाब से देखें तो हमारे लिए वही अच्छा है जो हमारे इसलाम में बतायागे इस अपसे आप तीन तलाग को सही मानते है क्या आप हलाला को भी सही मानते है एक हद तक मतलब दस से पंदरा बाहर चाल सकता कि उसके उपर अगर निकल जाता है तो बाबा साब का बाबा साब के कानून का सहारा ले लेंगे मतलब मजे ही मजे अर्चना जी आप इन मदरस्ता चापों से क्या सवाल पूछ लेती है कि भारत के राश्पती परधान मंत्री सिच्छा मंत्री यसा क्या है सवाल अच्छा पूछो जो इनकी लेवल का हो इसे पूछो की दाओति इवराहिम कौन है दामुसान की क्या हिस्टरी है या बाकी जो ऐसे संगठन है उनकी हिस्टरी पूछो वो पूरला रट्टा मार की वैच्छे सब पता है तो पुछ पर राश्पती पूचे परधान मं है गलत बात है कि परदेश में जीरो चार परदेश में चार चार सीट टोटल पूरे भारत में नुन्यान नवे सीट लाने के बाद अगर यह चमची इतना ज्यादा खुस है तो सोचो अगर इसका कहीं डेर सो से दो सो सीट आ गया होता तो यह चाथ से कूद गई होती भारतिय जन्तापाटी शासित केंद्र सरकार को शांती नहीं मिली है भारतिय जन्तापाटी अर्विंद केजरिवाल जी को प्रताड़त करने में कोई भी कसर नहीं छोड रही है अर्विंद केजरिवाल जी ने सरेंडर किया उनको एक कोठरी में रखा गया है जहां पर कूलर बताया नहीं है कि गोगुरू सेट जेल गये हैं बीबी के माई के नहीं जो कूलर पंखा हाथ वाला पंखा लाइट चली जाए तो सारा ब्योस्था छिड़का पानी बरत अब इंतिजाम हो जाए दिल्ली वाले अब सटक गये हैं साथ सीट हरा कर उनों दिखा दिया कि उनके स अब इसारे खाली हैं यह थारे यह पानी नहीं मिल पाया यह नहीं मिल पाया अभी गाड़ी आएगी बड़ी जबी तो इसा पबलिक जाते कहने ले दिल्ली को लंदन और सभी दिल्ली वासियों को जल बोर्ड में नोकरी देकर खुद को गुरू सेट तो निकल लिए हैं त दिल्ली सरकार को चला कौन रहा है क्योंकि इनके बड़े बड़े लोग बड़े बड़े पत पर बैठे लोग तो जेल में बैठे हैं तो बाकी ये लोगa पानी के लिए बिजली के लिए और सभी समस्याओं साभज करते होंगे सवाल बहुत पड़ा है तो आप लोग की लगता है कमेंट करके बता हिए कि कैसे चल रही है कि है क्यों कि एक समय होता चला ही किम देना करना चला लेना जिब पती है कि कब तक रहना है gonna is gonna is gonna क्या सोते आप लोग कमेंट करिए को पूरी वीडियो अपने देखी आपको कैसा लगा कौन से किलिप पर बाबाजी के एक्षन पर आपका क्या रिएक्षन है आप कमेंट भी लिख सकते पता सकते मुना भाई को सपोर्ट भी कर सकते हैं सुपर स्टीकर के माध्यम से और सबसे